तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Shyam Chauhan और आप देख रहे हैं S.K. car world. और सामने अपने हैं Maruti Suzuki WagonR VXi variant है और ये इसकी चाबी है। चाबी की बात करें तो वही जो सुजुकी हमेशा जो टिपिकल जो की देता है वही की इसके अंदर हमें देखने को मिलती है। अब सबसे पहले अगर हम शुरुआत करें इसके डिज़ाइन लैंग्वेज से, तो देखो डिज़ाइन लैंग्वेज की बात ऐसी है, क्योंकि ये vxi variant है तो इसके अंदर आपको फॉग लैम्प तो देखो किसी प्रकार के नहीं मिलते, लेकिन हाँ उसकी हाउसिंग ज़रूर ज़रूर आपको यहाँ पर दी गई है। हेडलाइट यूनिट की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको इसका इंडिकेटर दिया गया है जो कि हेलोजन के अंदर है। उसके ऊपर जो है हेडलैम्प जो है वो भी आपको हेलोजन के अंदर दिया गया है। एक ही बल्ब इसके अंदर मिलता है जो कि हाई बीम और लो बीम यही दोनों काम कर देता है। टोइंग की जगह जो है वो आपको यहाँ पर दी जाती है। इसके अलावा जो इसकी ग्रिल है वो बहुत ही खूबसूरत है, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही लंबी सी क्रोम की एक लाइन आपको मिल जाती है। बीच में सुजुकी का लोगो है वो मिल जाता है। यहाँ पर नंबर प्लेट के लिए जगह दी जाती है। यहाँ पर इसके जो वेंट्स हैं वो दिए जाते हैं, जो कि एसी वेंट हो गए या फिर उन चीज़ों में ये इंजन कूलिंग की जो बात है उस चीज़ों में ये सब काम आ जाते हैं। वैसे तो देखो मारुति का जो टोल बॉय है वो यही है, क्योंकि इसके अंदर आपको हेडरूम जो है वो अच्छा खासा और बहुत ही बेहतरीन मिल जाता है। साइड प्रोफाइल में हमारी जो नज़र है वो सबसे पहले जाएगी आ, इसके जो टायर हैं टायर्स पर। अब देखो टायर की बात करें तो आ, इसके अंदर आपको स्टील रिम दिए जाते हैं, किसी भी प्रकार का आपको अलॉय व्हील जो है वो नहीं दिया जाता। और टायर साइज़ की अगर बात करें तो ये आप यहाँ पर देख सकते हो आर चौदह चौदह इंच का इसके अंदर आपको टायर मिल जाता है। अब सस्पेंशन ट्रेवल की अगर बात करें तो देखो सस्पेंशन ट्रेवल की ऐसी बात है कि सस्पेंशन ट्रेवल जो इसके अंदर अच्छा खासा दिया जाता है, क्योंकि ये थोड़ी ऊंची गाड़ी है ना, इस हिसाब से सस्पेंशन ट्रेवल जो है अच्छा खासा आपको इसके अंदर मिल जाता है। और इसके अंदर आपको कवरिंग भी जो है ना वो भी आ, मिल जाती है, ये देखो, जो कि इंजन प्रोटेक्शन के लिए अच्छी काम करती है। ओवरऑल अगर साइड प्रोफाइल की बात करें, जो डोर हैंडल है वो नॉर्मल से दिए जाते हैं, लेकिन दिए जाते हैं बॉडी कलर में। रिक्वेस्ट सेंसर जो है किसी प्रकार का आपको इसके अंदर नहीं मिलता, आपको की लगाने के लिए जगह दी जाती है। अब बात करें देखो ORVM की, तो ORVM जो है ना वो आपको इसके अंदर ऑटोमेटिक दिया जाता है। और ORVM पे किसी भी प्रकार की कोई भी आ, जो इंडिकेटर है वो नहीं दिया जाता। इंडिकेटर जो आपको यहाँ पर ही इसका देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं इसके पीछे की प्रोफाइल की। देखो पीछे की प्रोफाइल में सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी आ, जो ये टायर्स है इन पर, इन ये भी आपको स्टील रिम ही दिया जाता है। चौदह इंच के टायर मिलते हैं आपको इसके अंदर।
सस्पेंशन ट्रेवल की बात करें तो अच्छा खासा सस्पेंशन ट्रेवल जो है आपको मिल जाता है, ठीक है। और अगर बात करें हम इसके अंदर कवरिंग की तो कवरिंग आपको किसी प्रकार की नहीं दी जाती, लेकिन हाँ रबड़ पेंट जो है ना वो आपको इसके अंदर मिलता है, जिससे आपकी गाड़ी में रस्टिंग रगलिंग की जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी हद तक कंट्रोल की जा सकती है। अब बात करें इसके पीछे की प्रोफाइल की तो देखो पीछे की प्रोफाइल में जो इसकी टेल लाइट है, टेल लाइट जो है वो काफ़ी बड़ी दी गई है। उसके अंदर जो बल्ब जो दिए जाते हैं वो भी हेलोजन ही दिए जाते हैं आपको, नॉर्मल बल्ब। ये पार्किंग लैंप है, ये भी आपको हेलोजन के अंदर मिलता है। ये इंडिकेटर है, ये भी आपको हेलोजन में मिलता है। और ये जो है ब्रेक लाइट है, ये भी आपको हेलोजन में दी जाती है। अगर ओवरऑल बैक प्रोफाइल की अगर बात करें तो इसके अंदर आपको आ, दो पार्किंग सेंसर जो है वो दिए जाते हैं, दो पार्किंग सेंसर दिए जाते हैं। इसके अंदर आपको चार पार्किंग सेंसर नहीं मिलते हैं। यहाँ पर मारुति ने कॉस्ट कटिंग जो है वो साफ तौर पर की है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर एक क्रोम की बड़ी सी लाइनिंग जो आपको मिलती है, उसी के अंदर आपको वैगनार अच्छी तरीके से जो है लिखा हुआ मिलता है। उसके जस्ट ऊपर आपको मारुति का लोगो जो है वो मिल जाता है। किसी भी प्रकार का वाइपर डिफोगर जो आपको इसके अंदर नहीं देखने को मिलेगा। अगर बात करें इसके हाई स्टॉप लैंप की तो वो आपको इसके अंदर हेलोजन के अंदर दिया जाता है। ओवरऑल जो इसकी पीछे की प्रोफाइल है, देखने में आपको पता चलेगा कि जी हाँ ये वैगनार ही है, लेकिन आ, जो पहले की वैगनार थी और ये वैगनार है, इसमें जो डिज़ाइन जो लैंग्वेज है उसको काफ़ी हद तक चेंज किया गया और काफ़ी प्रीमियम टाइप इसे बनाया गया है। अब बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की। अब देखो बूट्स को बूट को खोलने के लिए यहाँ पर आपको डेडिकेटेड बटन जो है वो दिया जाता है। उसके बाद ये अपने आप जो है ओपन आ जाती है, आपको अपने हाथ से आप ज़ोर जो है नहीं लगाना पड़ता। ये जो देख रहे हो आप, ये जो इसके हाइड्रोलिक स्ट्रेस जो है वो काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। अगर ऊपर की तरफ देखोगे तो आपको जो तो सॉरी बूट लिड जो है ना वो काफ़ी अच्छे तरीके से वेल्ड कवर दी जाती है, किसी प्रकार की ओपनिंग यहाँ पर नहीं छोड़ी गई है। अब बात करें यहाँ पर तो इस तरफ आपको एक पार्सल ट्रे दी जाती है। पार्सल ट्रे की बात करें तो आ, मुझे अच्छी लगी इसकी क्वालिटी, मटीरियल ऑफ क्वालिटी जो है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अब बात करते हैं इसके बूट की। देखो बूट जो है ना आपको अच्छी तरीके से वेल्ड कवर दिया जाता है। किसी भी प्रकार की जो लाइनिंग सॉरी लाइटिंग है वो आपको इसके अंदर किसी प्रकार की नहीं मिलती है, ठीक है। और अगर बात करें सीट्स की तो ये आपको सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट मिलती है, मतलब आप चाहें तो दोनों दोनों तरफ जो सीट है इसको सिक्सटी और फोर्टी के रेशो में आप स्प्लिट भी कर सकते हैं, जिससे आपका बूट स्पेस जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। अब बात करते हैं इसके स्पेयर व्हील की। देखो स्पेयर व्हील की बात करें तो जो स्पेयर व्हील है वो आपको इसके नीचे मिलेगा और उसकी जो उसमें भी आपको स्टील रिम ही दिया जाता है। अगर इसके टायर साइज़ की अगर बात करें तो ये भी आपको चौदह इंच का ही टायर मिलेगा।
और जो बूट है ना वो अच्छे तरीके से वेल्ड कवर आपको इसके अंदर दिया जाता है। अब बात करें ओवरऑल इसके फिट एंड फिनिश की, तो देखो फिट एंड फिनिश का मामला यह है कि आपको कोई भी जो चीज़ है वो एक्सपोज जो है नहीं मिलती, अच्छे तरीके से वेल्ड कवर ढकी हुई मिलती है। अगर अगर हम सीधी बात करें तो देखो यहाँ पर जो वायरिंग है ये भी अच्छे तरीके से ढकी हुई और वेल्ड कवर मिलती है, ये भी आपको अच्छे तरीके से फिट एंड फिनिश के मामले में अच्छा मिलता है। बाकी जो चीज़ें हैं तो ये आप यहाँ पर ऊपर देख रहे हो, ये भी अच्छे तरीके से वेल्ड कवर मिलता है। तो जो फिट एंड फिनिश जो लेवल है ना वो मुझे अच्छा लगा। और जो किसी भी प्रकार की जैसे एक्सपोज कोई चीज़ मुझे नज़र नहीं आई। ठीक है, बूट को करते हैं बंद और चलते हैं इसकी रियर सीट की तरफ। रियर सीट जो है ना उसे खोलने के लिए यहाँ पर इसका जो डोर हैंडल है वो दिया जाता है। डोर हैंडल जो है वही नॉर्मल से जो आपको मारुति अल्टो में या मारुति की जो एस्प्रेसो उसमें दिए जाते हैं उसी प्रकार के आपको इसके अंदर डोर हैंडल जो है वो दिए जाते हैं। डोर को करते हैं ओपन। अब देखो डोर ओपनिंग की अगर बात करूँ तो अच्छी खासी आपको इसके अंदर डोर ओपनिंग जो है मिल जाती है, यानी कि इसके अंदर बैठने में और उतरने में आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी जो है वो आपको महसूस नहीं होगी, ना ही आपको लगेगी। अब देखो अगर बात करें हम डोर ट्रिम की, तो देखो डोर ट्रिम में यहाँ पर सिल्वरिश फिनिश में इसका डोर लीवर जो है वो दिया जाता है। यहाँ पर पावर विंडो के बटन दिए जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको कुछ स्पेस और दिया जाता है जिससे आप गेट को बंद भी कर सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा स्पेस और दिया जाता है, वोल्टर होल्डर है जो ये, और इसके पास आपको थोड़ा सा और स्पेस दिया जाता है। यहाँ पर आपको स्पीकर ग्रिल जो यहाँ पर दिया जाता है। अब ओवरऑल बात करें इसके पीछे की जो सीट्स है उसकी, देखो सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ थाई स्पॉट। देखो थाई स्पॉट की अगर बात करें तो जी हाँ, थाई स्पॉट आपको अच्छा खासा मिलता है। सीट्स की बात करें तो आपको बेंच टाइप जो सीट है वो मिलती है, लेकिन थाई सपोर्ट की मेरे हिसाब से इसमें किसी प्रकार की कोई कोई कमी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ऊंची गाड़ी है, उस वजह से आपको हेडरूम और थाई सपोर्ट में कमी नहीं होगी। बाकी जो है आप अंदर देख कर अंदर बैठ कर जो है देख लेते हैं इसके अंदर कैसा स्पेस में दिया जाता है। देखो गेट को करते हैं बंद, गेट को किया हमने बंद। अब देखो लेग रूम, अच्छा खासा लेग रूम हमें इसके अंदर मिल जाता है, बेहतरीन, ठीक है। नी रूम ये भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है। अब देखो अगर बात करें हम हेडरूम की, तो देखो हेडरूम ये आपको इसके अंदर बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छा इसके अंदर मिल जाता है।
अब बात करें इसके अंदर तीन जनों के बैठने की, तो देखो तीन जने जो है ना वो इसके अंदर आराम से बैठ सकते हैं, किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम जो है वो नहीं होगी, ठीक है। हेडरेस्ट हेड रेस्ट की अगर बात की जाए तो ये आपको फिक्स टाइप ही इसके अंदर मिलते हैं, किसी भी प्रकार का आर्मरेस्ट जो आपको नहीं मिलता। वो मैंने आपको बताया था ना सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट जो आपकी सीट्स है वो ये आप यहाँ से देख सकते हो, ये आपको सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स इसके अंदर दी गई हैं। अब ग्रिप हैंडल की अगर बात करें तो ये आपको फिक्स टाइप ग्रिप हैंडल इसके अंदर दिए जाते हैं, ठीक है। और अगर बात करें इस तरफ तो इस तरफ भी आपको डोर सॉरी ग्रिप हैंडल है वो भी दिया जाता है, फिक्स टाइप ही दिया जाता है। अब अगर बात करें थाई सपोर्ट की, तो देखो थाई सपोर्ट जो है ये आपको अच्छा खासा, मैं कहूँगा बहुत ही अच्छा खासा आपको इसके अंदर थाई सपोर्ट जो है वो आ, मिल जाता है। किसी भी प्रकार की कोई कमी इसके अंदर आपको नहीं महसूस होगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके बीच में जो हम्प है उसकी। देखो हम्प की बात करें तो हम्प जो है आपको मैक्सिमम इतना जो हम्प आपको इसके अंदर, इतना हम्प जो है आपको इसके अंदर देखने को मिलता है। अगर देखो बैठने में परेशानी की बात करें तो देखो ये गाड़ी बहुत ही ऊंची है, मुझे यहाँ पर बैठने में बिल्कुल परेशानी नहीं होती, बल्कि जगह जो है वो ज़्यादा है। अगर यहाँ पर बैठने की बात करें तो भी आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी, भले ही इसके अंदर हम्प है, क्योंकि गाड़ी की जो हाइट है ना वो काफ़ी अच्छी खासी इसके अंदर दी गई है। अब डैशबोर्ड की बात कर लेते हैं। देखो डैशबोर्ड जो है वो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है, ठीक है। डुअल टोन कलर में मिलता है इसका जो डैशबोर्ड है, और उसके अलावा जो इसकी सीट है वो भी आपको डुअल टोन कलर में ही दी जाती है। बाकी बातें जो है हम आगे चलकर करते हैं। ओके, तो ड्राइवर डोर को करते हैं ओपन। देखो ड्राइवर डोर को जो हैंडल है वो भी आपको बॉडी कलर में दिया जाता है, और यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर टाइप कोई चीज़ आपको देखने को नहीं मिलती है, लेकिन यहाँ पर आपको चाबी लगाने की जो जगह है वो ज़रूर दी जाती है। अब देखो डोर को करते हैं ओपन। अब डोर को जब भी आप खोलोगे तो इसकी जो ओपनिंग है वो आपको काफ़ी पसंद आएगी। एक्चुअली डोर बड़ा भी बहुत है, बड़ा डोर होने की वजह से आपको जो इसकी ओपनिंग है वो अच्छी खासी मिल जाती है, ठीक है। अब देखो डोर ट्रिम की अगर बात करें, ठीक है, तो डोर ट्रिम जो है उसकी अगर बात करें तो देखो सॉफ्ट टच मटेरियल जो है वो आपको कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा, ना तो पीछे के डोर्स में मिलेगा ना आगे के डोर्स में मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये डोर काफ़ी बड़ा डोर है एक्चुअली, जो खुलने में भी काफ़ी वाइड है। ओके, तो अब इसके अंदर क्या हमें मिल जाता है, देखो यहाँ पर आपको जो डोर लीवर है जो सिल्वर कलर में आपको दिया जाता है, उसके अलावा और power window, O R V M के बटन, लॉक अनलॉक वगैरह ये सब चीज़ के आपको इसके अंदर बटन जो है यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस दी जाती है जो कि अंदर से देखो यहाँ से बंद है, आप चाहें तो कुछ कॉइन्स वगैरह इसके अंदर रख सकते हैं। साथ ही जो डोर है उसे बंद करने के लिए भी यही स्पेस आपको अब काम आएगा। यहाँ पर वाटर होल्डर है, इस तरफ आपको थोड़ा सा स्पेस और दिया जाता है। यहाँ पर आपको स्पीकर ग्रिल दी जाती है, इसके अंदर आपको चार स्पीकर मिल जाते हैं, चार स्पीकर का म्यूजिक सिस्टम जो आपको इसके अंदर मिल जाता है, ठीक है। अब देखो मटीरियल की बात करें तो किसी भी प्रकार का जो सॉफ्ट टच मटेरियल है वो आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिलेगा, किसी भी प्रकार का सॉफ्ट टच मटीरियल जो है यूज़ नहीं किया गया। लेकिन हाँ, जो प्लास्टिक है वो देखो यहाँ पर एक अलग टेक्सचर है प्लास्टिक का, उसके बाद यहाँ पर एक अलग टेक्सचर यूज़ किया गया है। इसी प्रकार से यहाँ पर भी थोड़ा सा अलग जो टेक्सचर है वो यूज़ किया गया है, ठीक है। तो टेक्सचर जो है प्लास्टिक का वो थोड़ा सा सभी जगह अलग अलग आपको देखने को मिलता है, ठीक है। अभी देखो बात करते हैं यहाँ की, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस तरफ। ये आपको तीनों जो पेडल्स हैं वो दिए जाते हैं और यहाँ पर एक आपको डेड पेडल भी है वो भी दिया जाता है। और डेड पेडल की जो क्वालिटी है वो मुझे डिसेंट लगी, ठीक है, डिसेंट इनफ मुझे लगी। यहाँ पर आपको ट्रैक्शन ऑन ऑफ कंट्रोल करने का कंट्रोल, हेडलाइट का कंट्रोल, ऑटो ऑन ऑफ का भी कंट्रोल यहाँ पर दिया जाता है। अब देखो ड्राइवर सीट की जो बात करें थाई सपोर्ट की, देखो ड्राइवर ड्राइवर सीट की जो थाई सीट है उसकी अगर बात करें तो आ, हाँ, ड्राइवर सीट की थाई सपोर्ट जो है वो पीछे की जो सीट है उससे भी ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि पहली बात इतनी जगह आपको एक्स्ट्रा मिल जाती है, उसके बावजूद आप जो ये सीट देख रहे हो ना ये थोड़ी सी ऐसे उठी हुई है, इस वजह से आपको इसके अंदर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम जो है थाई सपोर्ट के अंदर वो नहीं होगी। अब सीट एडजस्टमेंट की अगर बात करें तो देखो सीट जो है आप यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं, ठीक है। और हाइट एडजस्टमेंट के लिए इसके अंदर किसी प्रकार का कोई लीवर जो है वो नहीं दिया जाता, ठीक है। और सीट को आगे और पीछे करने के लिए यहाँ पर जो है लीवर दिया जाता है, ठीक है। चाबी लगाने के लिए यहाँ पर आपको जगह मिलती है। अब बात करते हैं इसके अंदर बैठकर, तो अंदर बैठ जाते हैं और डोर को करते हैं बंद, सीट को करते हैं पीछे, ठीक है। अभी देखो डुअल टोन कलर में आपको इसका जो डैशबोर्ड है वो मिल जाता है और इसका जो ग्लव बॉक्स है वो डिसेंट इनफ मुझे लगा, ठीक है। और इसके अंदर मतलब कुछ खास जगह मुझे नहीं लगी, ठीक है। I R B M जो है वो आपको मैनुअली मिलता है, ठीक है। इस तरफ जो ये सनवाइज़र है इसके अंदर आपको मिरर तो मिलता है लेकिन किसी प्रकार की लाइट जो है वो नहीं मिलती, ठीक है। यहाँ पर आपको टिकट होल्डर मिलता है, मिरर और लाइट दोनों ही नहीं मिलती। अगर अब बात करें लाइट की तो हेलोजन के अंदर मिलती है जो कि मारुति की सभी कार में मिलती है। सेंटर कंसोल की अगर बात करें तो देखो सेंटर कंसोल जो है आ, देखो म्यूजिक सिस्टम इसका जो टॉप वेरिएंट है उसके अंदर आपको टच डिस्प्ले के साथ मिलता है, ठीक है। उसके बाद ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर हैजार्ड लैंप जो है उसका स्विच है। उसके बाद मैनुअल जो एसी है वो आपको मिल जाती है यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस जो है आपको और मिलता है और इसके अंदर आपको एक ट्वेल्व पावर सॉकेट जो है वो भी दिया जाता है। ये इसका मैनुअल ट्रांसमिशन फाइव स्पीड का वो मिल जाता है इसके अंदर। उसके बाद अगर बात करें तो देखो आ, ये जो ना आपको थोड़ा स्पेस यहाँ पर दिया जाता है, यहाँ पर आप अपनी जो की है वो आ, जो है रख सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पर थोड़ा स्पेस और दिया जाता है। मेरे हिसाब से देखो ये जो स्पेस है ना, इसे और अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ किया जा सकता था, लेकिन नहीं किया गया है। इसका पार्किंग ब्रेक आपको यहाँ पर मिलता है। इसके अंदर आर्म रेस्ट जो है ना वो आपको किसी प्रकार का नहीं देखने को मिलेगा और ना ही इसके अंदर आता है, ठीक है। अब देखो इसके म्यूज़िक सिस्टम की अगर बात करें तो जो म्यूज़िक सिस्टम है इसके अंदर आपको यहाँ पर यूएसबी और ऑक्स के जो पोर्ट है वो दिए जाते हैं, ठीक है। छोटी सी आपको इसके अंदर डिस्प्ले मिलती है। देखो अगर ये टॉप मॉडल होता तो इसके अंदर आपको टच डिस्प्ले जो होता म्यूजिक सिस्टम वो दिया जाता, लेकिन इसके अंदर आपको जो इसके जो बटन्स दो दिए गए हैं वो मुझे काफ़ी सफिशिएंट जो लगे। ये देखो ये ट्यूनिंग का जो बटन है ये आपको दिया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर वॉल्यूम रोकर दिया जाता है, यहाँ पर टेलीफोन के कंट्रोल्स ये दिए जाते हैं, मेन्यू दिया जाता है वगैरह, जो आपको जो चाहिए एक्चुअली में जो चीज़ें चाहिए ना यहाँ पर वो आपको सब यहाँ पर मिलती हैं और दी जाती हैं, ठीक है। एसी वेंट की अगर बात करें तो देखो एसी वेंट जो है यहाँ पर एक अलग डिज़ाइन यूज़ किया गया है और इस तरफ आपको एक अलग डिज़ाइन यूज़ जो है मिलता है। डैशबोर्ड की लेंथ की अगर बात करें तो अच्छी खासी जो लेंथ है वो आप देख सकते हो कितनी है। ऑलमोस्ट मेरा पूरा हाथ इसके अंदर चला जाता है। लेंथ अच्छी है, आप अपना कोई भी जैसे आ, कुछ यहाँ पर रखना चाहे तो आप रख सकते हैं। टच एंड मटेरियल की बात करें तो जी हाँ, हार्ड प्लास्टिक ही आ, दिया गया है। वैसे देखो मैंने आपने बताया मैंने आपको बताया था ना कि इसके अंदर आ, जो आ, प्लास्टिक जो यूज़ किया गया है वो अच्छा है, लेकिन जो टेक्सचर है एक्चुअली वो जो टेक्सचर जो है वो अलग तरीका का यूज़ किया गया है। देखो यहाँ पर भी वही टेक्सचर जो मैंने आपको बाहर दिखाया था, यहाँ पर अलग है, ठीक है, फिर यहाँ पर अलग, यहाँ पर अलग, तो ऐसे आ, करके इसके अंदर तीन चार प्रकार के जो है टेक्सचर का जो प्लास्टिक है वो यूज़ किया गया है। अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील की। तो देखो स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो आपको इसके अंदर लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील जो है नहीं मिलता, किसी भी प्रकार के इसके अंदर कंट्रोल्स भी आपको स्टीयरिंग पर नहीं मिलते हैं। यहाँ पर आपको वाइपर के कंट्रोल मिलते हैं, इस तरफ आपको इसके लाइटिंग के कंट्रोल मिलते हैं। देखो अब स्टीयरिंग व्हील की अगर बात करें तो हम देखते हैं स्टीयरिंग व्हील जो है आपको टिल्ट एक्चुअली टिल्ट ही मिलता है, टेलीस्कोपिक जो है वो स्टीयरिंग व्हील आपको नहीं मिलता। अब बात करते हैं इसके स्पीडोमीटर की। देखो स्पीडोमीटर की पहली बात कर लेते हैं, सबसे पहले इसकी की की। देखो की को यहाँ पर लगाया जाता है, ठीक है। की को लगाने के लिए जो जगह है वो आपको यहाँ पर जो है वो दी जाती है, ठीक है। अब स्पीडोमीटर की अगर बात करें तो देखो आ, इसके अंदर एक आपको छोटी सी एमआईडी दी जाती है जिसके अंदर आपको फ्यूल वगैरह, स्पीड, कितनी गाड़ी चल चुकी है वगैरह वगैरह इसके अंदर दिखाया जाता है। और जो मेन आप देख रहे हो ना, जिसके जो इसका स्पीडोमीटर है वो आपको एनालॉग के अंदर ही दिया जाता है। इसके अलावा जो आप देख रहे हो ना इस तरफ, यहाँ पर इस तरफ जो है ना आपको इसका टेकोमीटर वगैरह वो सब चीज़ें जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको इसके अंदर मिल जाती है और इसके अंदर दी जाती है। तो बस इतना ही था इस वीडियो में। यह है मारुति सुजुकी की WagonR VXI variant है। आ, गाड़ी आपको कैसी लगी, वीडियो आपको कैसी लगी, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो आ, वीडियो को कीजिए लाइक और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। तब तक के लिए जय हिंद।